Welcome guys. तो आज का जो Mensuration का टेस्ट है और टॉपिक क्या है, Square and Rectangle है, जिसमें मैं 10 क्वेश्चन दूंगा, 30 मिनट्स का टाइम दूंगा। आप सभी को सभी के answer comment में देने हैं और जिसका answer सही होगा वही, उसी को ज़्यादा मार्क्स मिलेंगे, वही विनर होगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से, और जो मैं आपको बोर्ड पे वन बाई वन सारा लिख लिख के यहाँ पे बता दूंगा और पढ़ के भी बता दूंगा, जिससे आपको कोई प्रॉब्लम ना हो समझने में। तो आइए स्टार्ट। तो क्वेश्चन नंबर 1 देखिए, एक आयत का क्षेत्रफल दो सौ बावन वर्ग सेंटीमीटर है, इसकी लंबाई तथा चौड़ाई का अनुपात नौ अनुपात सात है, नाइन रेशियो सेवन। इसका परिमाप ज्ञात कीजिए। चार ऑप्शन दिए गए हैं यहाँ पर। पहला ऑप्शन, पहला ऑप्शन है 64, दूसरा ऑप्शन है 68, तीसरा ऑप्शन है 128, चौथा ऑप्शन है 96। दूसरा क्वेश्चन देखिए, एक आयताकार घास के मैदान की चौड़ाई का लंबाई से अनुपात तीन अनुपात चार है, घास के मैदान का क्षेत्रफल एक बटे बारह हेक्टेयर है, घास के मैदान की चौड़ाई बताइए। चार ऑप्शन है, ए ऑप्शन है 25 मीटर, बी ऑप्शन है 50 मीटर, सी ऑप्शन है 60 मीटर, डी ऑप्शन है नन, इनमें से कोई नहीं। तो ये दो क्वेश्चन हो गए। तीसरा क्वेश्चन देखिए, यदि एक आयत की लंबाई में 25% वृद्धि कर दी जाती है तो इसकी चौड़ाई में कितने परसेंट कमी कर दी जाए जिससे उसका क्षेत्रफल ना बदले। ठीक है, चार ऑप्शन है, ए ऑप्शन है 20%, बी ऑप्शन है 25%, सी ऑप्शन है 12.5%, डी ऑप्शन 37.5%। चौथा क्वेश्चन है, एक आयत का क्षेत्रफल 360 सेंटीमीटर Square है, जो एक वर्ग के क्षेत्रफल का 90% है, वर्ग के प्रत्येक भुजा की लंबाई बताओ। चार ऑप्शन है, ए ऑप्शन है 20 सेंटीमीटर, बी ऑप्शन है 15 सेंटीमीटर, सी ऑप्शन है 40 सेंटीमीटर, डी ऑप्शन है 50 सेंटीमीटर। तो ये चार क्वेश्चन हुए। आइए next question number 5 and 6 देखिए, किसी वर्ग के क्षेत्रफल तथा विकर्ण पर बने वर्ग का क्षेत्रफल में अनुपात होगा। चार ऑप्शन दिए हैं, एक अनुपात दो, दो अनुपात एक, एक अनुपात करणी में दो, डी है करणी में दो अनुपात एक, मतलब चार ऑप्शन हैं, इनमें से एक ऑप्शन चूज करके आपको comment में देना है। चलो 6 नंबर क्वेश्चन देखो, एक आयताकार चारागाह भूमि का आयाम 50 मीटर तथा 42 मीटर है, जिसमें एक बकरी को भूमि के मध्य में एक खंभे से 21 मीटर लंबी रस्सी से बांधा गया है। चराई के लिए बकरी के पहुंच ना पाने वाला क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। चार ऑप्शन दिए हैं, ए ऑप्शन है 420, बी ऑप्शन है 714, सी ऑप्शन है 529, डी ऑप्शन है 419। तो ये दो क्वेश्चन हो गए 5 एंड 6। अब नेक्स्ट 7 और 8 देखते हैं। 7 नंबर क्वेश्चन है, यदि दो वर्गों के क्षेत्रफलों का अनुपात एक अनुपात दो है तो परिमापों का अनुपात क्या होगा। तो ए ऑप्शन है एक अनुपात दो, बी ऑप्शन है एक अनुपात चार, डी सी ऑप्शन है दो अनुपात तीन, डी ऑप्शन है एक अनुपात करणी में दो। आठवां क्वेश्चन है, एक सुरता कक्ष की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात थ्री रेशियो टू है, यदि इस छत का क्षेत्रफल 600 मीटर Square तथा चारों दीवारों का क्षेत्रफल 1500 मीटर Square है तो इस कक्ष की ऊंचाई कितनी होगी।
तो ये बताना है। और इसमें चार ऑप्शन है। ए ऑप्शन है बारह मीटर, बी ऑप्शन है पंद्रह मीटर, सी ऑप्शन है बीस मीटर और डी ऑप्शन है इक्कीस मीटर। ठीक है, अब आइए लास्ट दो क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, नाइन्थ एंड लास्ट के ये नाइन्थ और टेंथ क्वेश्चन देखिए, किसी वर्ग की भुजा में बीस परसेंट वृद्धि करने पर क्षेत्रफल कितना परसेंट हो जाएगा। ए ऑप्शन है चौवालीस percent, B option forty percent, C option fifty four percent, D option fifty six percent. दस नंबर क्वेश्चन है, एक वर्ग की भुजा दो करीब दो सेंटीमीटर है, इसका विकर्ण बताएं। तो ये पूरा दस क्वेश्चन था जिसे आपको कमेंट करके आंसर मुझे बताना है। और आपको अगर कोई प्रॉब्लम हो या कोई क्वेश्चन बिल्कुल नहीं आ रहा वो कमेंट करके आप पूछ भी सकते हो। ठीक है, तो आज का टेस्ट का दस क्वेश्चन मैंने ऑलरेडी बता दिया है, आप लोग सभी लोग करें, थर्टी मिनट्स का टाइम है। Best of luck.